बेलकम टू टॉप लर्निंग क्लास आई हम लोग देखेंगे इकनोमिस यह पार्ट टु है जिसमें हम लोग टॉप टेन कोशन हम लोग याद करेंगे चलिये हम लोग कोशन की दुनिया में पहला कोशन है आर्थिक विकास के बारे में जनकारी हमें किसकी परिभासा से मिलता है सेमुल पिटर्सन से आएंगे किसी बस्तु या सेवा के उत्पादन के लिए कितने साधन के अपसकता होती है चार कौन-कौन भूमी, स्रमिक, पुंजी, उधमी आँगे किसी बस्तु या सेवा के उत्पादन के लिए स्रमिक की अपसकता होती है या नहीं कोचन है थ्री में किसी बस्तू या सेवा के उत्पादन के लिए स्रमी की अब सकता होती है या नहीं होती है किसी बस्तू या सेवा के उत्पादन के लिए भूमी की जरुत होती है या नहीं हाँ होती है किसी बस्तु या सेवा की उत्पाधन के लिए पुझी एवं उधमी की जरुत होती है या नहीं होती है निवेश का अर्थ क्या होता है पुझी लगाना आँगे बिनिमे का अर्थ क्या होता है? खरीद विक्री करना आँगे बजार में बस्तू की किमत का निर्धारन किस पर होता है? बजार में बस्तु की कीमत का निर्धारन किस पर होता है बस्तु कीमत निर्धारन पर होता है टेनलमड कॉस्चन आर्थिक किरिया कलाब के अधहार पर अर्ध ब्यवस्ता को कितने भागों में बाटा था? आर्थिक किरिया कलाब के अधार पर अर्थविवस्ता को कितने भागों में बाटा गया था तीन भागों में बाटा गया था कौन-कौन पुंजिवादी अर्थविवस्ता, समाजवादी अर्थविवस्ता और तिसरा है मिश्रित अर्थविवस्ता एक वड़ा हम लोग आऊ डिवीजन कर लेते हैं पहला कोचन है आर्थिक विकास के बारे में जनकारी हमें किसकी पड़िभासा से मिलता है सेमुल पिटर्सन की पड़िभासा से मिलता है किसी बस्तू या सेवा के उत्पादन के लिए कितने साधन के अब सकता होती है चार कौन-कौन भूमी, स्रमी, पुंजी, उधमी किसी बस्तु या सेवा के उत्पादन के लिए स्रमी की अब सकता होती है या नहीं कोश्चन 3 में है किसी बस्तु या सेवा के उत्पादन के लिए स्रमी की अब सकता होती है हाँ होती है किसी बस्तु या सेवा के उत्पादन के लिए भूमी की जरुत होती है या नहीं किसी बस्तु या सेवा के उत्पादन के लिए पुंजी एवं उधमी की जरुत होती है या नहीं होती है आंगे निवेश का अर्थ क्या होता है निवेश का अर्थ क्या होता है पुंजी लगाना आंगे बिन्मे का अर्थ क्या होता है खरीद विक्री करना आंगे बजार में बस्तु की कीमत पर निर्धारन किस पर होता है बस्तु कीमत निर्धारन पर होता है आंगे बस्तु के उत्पादन के लिए संसाधन पर कीमत निर् अधारन पे आएंगे आर्थिक किडिया कलाब के अधार पर अर्थ ब्यास्ता को कितने भागों में बाटा गया था तीन भागों में बाटा है पहला है पुंजीबादी अर्थ ब्यास्ता दूसरा है समाजबादी अर्थ ब्यास्ता तिसरा है मिश्रित अर्थ ब्यास्ता ठीक ह हम लोग यहां तक रान्ने देते हैं जिसमें हम लोग टॉप 10 को चना हम लोग आज डिवीजन किये हैं आगे वीडियो देखने किये लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद